Hello, I am Rajendra Kumar Tripathi. Today we have discussed the topic of trigonometry in class 10th. तो फर्स्टली सबसे पहले हम ये जानेंगे इसमें कि trigonometry होती क्या है और इसमें हम पढ़ेंगे क्या। तो इसमें हमारे चार चैप्टर, चार टॉपिक्स रहेंगे। इंट्रोडक्शन रहेगा trigonometry का, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज रहेंगे, ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल रहेगा, trigonometric ratios of complementary angles रहेंगे और ट्रिग्नो, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज रहेंगी। ये हमारे टॉपिक हैं जिनके, जिन, जिनसे हम trigonometry को समझेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं इंट्रोडक्शन में। Trigonometry, trigonometry means the science which deals with the ratio and measurement of sides and angles. Trigonometry के एक, अ, ब्रांच है मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स की, जिसमें हम साइड्स का मेजरमेंट अकॉर्डिंग टू एंगल निकालते हैं, वो trigonometry कहलाती है। Trigonometry का मीन्स क्या होता है? ट्रि-, trigonometry जो वर्ड है वो ट्राइगॉन मैट्रिक्स से बना हुआ है। ट्राइगॉन मीन्स होता है, अ, three sides, matrix means measurement, three sides measurement called trigonometry. तो three sides measurement according to acute angle, right angle called trigonometry. ये हुआ ट्रिग्नो। अब जैसे यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बना हुआ है, इस राइट एंगल ट्रायंगल में अगर हमारा एक्यूट एंगल ए हो, अब एक्यूट एंगल ए होने पर इसकी साइड्स का अगर हम नाम देंगे तो opposite side of right, opposite side of acute angle, तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं, इनके साइड्स के नाम देते हैं opposite side of acute angle, acute angle called, इसको क्या कहेंगे हम, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर। अब जो opposite side of acute angle perpendicular हो गया। अब opposite side of right angle, यहाँ पर जो ये एंगल है ये राइट, राइट एंगल है और इसका जो अपोजिट साइड है वो हाइपोटेन्यूज कहलाता है। तो नेक्स्ट है opposite side of, opposite side of right angle called hypotenuse, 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 hypotenuse.
हाइपोटेन्यूज। अब यहाँ पर अब एक साइड अपनी बेस बची हुई है, ये साइड बेस, बेस बची है, तो ये adjacent, adjacent side of right angle triangle, adjacent side, adjacent side of right angle of triangle called base. तो इस तरह से इस राइट एंगल में हमने तीनों साइड्स का नाम दे दिया। एक्यूट एंगल के अपोजिट जो हुई वो परपेंडिकुलर हो गई, जो, अ, राइट एंगल के अपोजिट हुई वो हाइपो-, हाइपोटेन्यूज हो गई, और जो एडजेसेंट साइड हो गई राइट एंगल की, एडजेसेंट साइड हो गई, वो मिलकर बेस बना दिया। अब इन नेक्स्ट, इन नेक्स्ट अब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज। अब ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पाने के लिए हम एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पर एबीसी बनाते हैं, जिसमें एंगल सी जो है, एंगल सी, एंगल सी हमारा थीटा है और angle B right angle triangle 90 है। अब यहाँ पर साइन हमारे छह ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, sine, cos, tan, cosec, sec, cot. तो सबसे पहले हम साइन का, साइन को देखते हैं। साइन थीटा होता है हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। अब ये जो हमने फिगर बनाया हुआ है, ये फिगर सेम पहले वाला फिगर था जिसमें हमने साइड्स के नाम दिए हुए थे। तो अब इसमें हम वही साइड्स यूज करते हैं हम। तो साइन थीटा इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर कौन सी साइड है इसमें, ए बी है, तो लिखते हैं ए बी अपॉन, यहाँ पर हाइपोटेन्यूज चाहिए, हाइपोटेन्यूज हमारी सबसे बड़ी साइड ए सी है, तो ए सी, फिर कॉस थीटा, कॉस थीटा हमारा हो जाएगा base, base upon hypotenuse, base है बी सी, हाइपोटेन्यूज है A C, B C upon A C. Tan theta, tan theta को नॉर्मली साइन थीटा और कॉस थीटा का भी ये रेशियोज होता है, लेकिन इन अ फिगर अगर हम इसको समझें तो ये होता है, अ, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो बेस है बीसी अपॉन परपेंडिकुलर है ए बी, ये हो गए हमारे साइन, कॉस और टेन। अब जो नेक्स्ट थ्री रेशियोज हैं हमारे, इनके जस्ट रेसिप्रोकल होते हैं, यानी इनको हम जस्ट उल्टा कर दें तो इनका, इसका डेनोमिनेटर न्यूमरेटर, उसका, इसका न्यूमरेटर डेनोमिनेटर हो जाएगा रेसिप्रोकल में, और हमको मिल जाएंगे नेक्स्ट रेशियोज। तो कॉस थीटा जो हमारा होता है A C upon A B, A C upon A B. In next cos, cos का जो रेसिप्रोकल सेक होता है तो A C upon B C, A C upon B C. In tan theta, tan theta का रेसिप्रोकल कॉट होता है तो cot theta A B upon B C. तो ये छह हमारे trigonometric रेशियोज हो गए, इनसे हम की वैल्यू निकाल सकते हैं। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है in a right angle triangle A B C right angled at B if sine equal to three upon five find all the six trigonometric ratios of C. यहाँ पे क्वेश्चन में ए एक्यूट एंगल ए के अकॉर्डिंग हमको वैल्यू दी है थ्री अपॉन फाइव, तो साइन ए की वैल्यू हम, साइन थीटा की वैल्यू हम जानते हैं कि साइन थीटा की वैल्यू होती है पर, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो एक्यूट एंगल ए के अपोजिट वाली जो साइड होगी वो परपेंडिकुलर होगी, तो परपेंडिकुलर थ्री, और अब ये थ्री हुई तो इसमें हाइपोटेन्यूज सबसे बड़ी साइड इसकी हाइपोटेन्यूज हुई five. Sine A equal to perpendicular upon hypotenuse equal to three upon five. अब दो साइड्स हमको मिल गई, तीसरी साइड हमको इसकी निकालनी है। तीसरी, तीसरी साइड की निकालने के लिए हम क्या यूज करेंगे, Pythagoras theorem. Pythagoras theorem, Pythagoras theorem hypotenuse square equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो in a figure A C square equal to A B square plus B C square, B C square. अब यहाँ पे हम यहाँ फिगर से वैल्यूज पुट कर देंगे तो ए सी स्क्वायर की फाइव का square equal to B C A B square plus three का स्क्वायर, फाइव का square twenty five equal to A B square plus nine, twenty five minus nine equal to A B square, A B square equal to sixteen, A B equal to root of sixteen. Then the value of AB equal to 4. So the third side is 4. अब यहाँ पे जो हमको वैल्यूज निकालनी है trigonometric ratios की, अकॉर्डिंग टू एंगल सी निकालनी है। अकॉर्डिंग टू एंगल सी निकालनी है तो यहाँ पर जो साइड्स के नेम है वो चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे ये साइड बेस हो जाएगी, ये साइड परपेंडिकुलर हो जाएगी, क्योंकि हम ये एंगल यूज कर रहे हैं, ये एंगल यूज कर रहे हैं, तो इस एंगल में ये बेस हो जाएगी, ये परपेंडिकुलर, हाइपोटेन्यूज सेम रहेगा। तो इसके लिए सारे रेशियोज हमको निकालने हैं। तो सारे रेशियोज निकालने के लिए सबसे पहले sine C, sine C perpendicular upon hypotenuse, तो perpendicular 4, hypotenuse 5, 4 upon 5। Cos C base upon hypotenuse, base 3, 3 upon 5। In next tan C, base upon perpendicular 3 upon 4। Next cosec C, cosec C reciprocal of sin C, sin C 5 upon 4। Sec C reciprocal of cos C 5 upon 3। And in next last cot C recipro-, uh, reciprocal of tan C 4 upon 3। ये हमारे इस तरह हम इनको, अ, रे-, अ, रेशियोज निकाल सकते हैं। सिर्फ इसमें इस एग्जाम्पल के माध्यम से ये समझना था हमको कि अगर थीटा, अ, एंगल चेंज होते हैं, अगर हम एक एंगल के, अ, अकॉर्डिंग टू हमको वैल्यू दी हुई है और दू-, दूसरे एक्यूट एंगल के अकॉर्डिंग हमको वैल्यू अगर निकालनी है तो हम किस तरह से इसको निकालेंगे। Thank you.